मेरा फर्स्ट एवर चैलिंज है योटूब पे और मैं बहुत ज़्यादे एक्साइटी रूँ इस चैलिंज के लिए सो आज के वीडियो ज़रूर देखिए असलाम लेकुम टो एवरिवन कैसे आप सब उमीद करूंगे कि सब खहरियत से होंगे सो आज के वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाली है सो आज मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे रिक्रेस्ट की है कि मैं आज ब्लाइन फॉल्डिर हिजाब चैलिंज करूं और मुझे भी बहुत एक्साइटी लगा कि वाकिमी करना चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए बहुत अच्छा है एक फन वे में भी हो जाएगा और हिजाब टिटोरियल भी हो जाएगा और बहुत एक्साइटीड हूँ मैं भी कि अगर मैं ऐसा आखे बंद करके हिजाब करूंगी तो वो कैसा करूंगी कैसा होगा यही हिजाब टिटोरियल जो है वे मैं करने वाली हूँ जस्ट बिकोज ही मैंने सीरियसली आप युकीन नहीं करेंगे मैंने इसे आइस बंद करके देन हिजाब किया है और उसे हिजाब को मतब ब्लाइंड पटी जो हटा के देन आपसे यूं बात कर रही हूँ इंट्रो बना रही हूँ आपको यह हिजाब चैलिंज बहुत जंद आने वाला है आप वीडियो को देखें और वीडियो करें लेकिन उसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा और वीडियो को लाइक जरूर करेंगा हिजाब चैलिंज कर रही हूँ मेरे एक सब्सक्राइबर ने जिनने मैं मैंचिन कर रही हूँ उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैं यह हिजाब टिटोरियल करूँ हिजाब चैलिंज करूँ जरूर करूंगे और इंशाला यह इसे वीडियो में होगा आप सबसे कहती हूँ कि Εमय कोई परडूक का रिभियू । कोई भी उनसरी मैं इकप या कुछ भी कुछ भी कुछ प्यजय कर सकती हैं आप खाती हैं यह मैं वई जरूर बिताईगा अगर बगर यह मैं चैलिंज के जब में इस वीडियो को तर पूरा करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगा और बहुत एक्साइटिंग जब आप ऐसी रिक्वेस्ट करते हैं या किसी चीज़ की एपिसेशन करते हैं तो सीरियसली बहुत ज्यादा मोटिवेटीड होता है बंदा और फिर दिल करता है कि काम और ज्यादा अच्छे तरीके से करें तो मै आपको इसके बारे में इन्फो दूँ तो प्लीज आप कमेंट्स में जरूर बिताएगा मैं आपके लिए वो वीडियो जरूर बनाने की कोशिश करूंगे और उसका नएस्ट रिव्यू जरूर दूंगे इंचाला इंचाला सो वीडियो को एंच्छाइग करें और वीडिय मैं अगर मैं आँखे बंद करके हिजाब करूं तो कैसा होगा सो काफी इंट्रस्टिंग है और बहुत एक्साइटिंग भी सबसे पहले मैं अपनी आइस को कर लेती हूं और उसके लिए मैं अपनी ये पट्टी जो है वो बांद लेती हूं देन जी फिर आगे हम अपना हिजाब होने वाला है एंड लिटरली मुझे कुछ भी नजर नहीं आरा कुछ भी सो ये है जी मेरे हिजाब का दुपटा जो के मैं आज वेर करूंगी है और पता नहीं कैसा हिजाब करने वाली हूं ये मुझे खुद नहीं पता सो चलिए स्टार्ट करते हैं हिजाब करने क अगर दुपट्ट्टा आपका इस तरह है तो जूरूर पहनने और बाकिके साथ भी अगर अच्छा के पहनते हैं तो आपके जो हुझा वूलिम वो बहुत अचा तैए तो इस तरह से आपने लेकर अपने हिजाब के उपर से नोग जो बनाते हैं वो बनानी है और दिया आपन तो मैं खुद बहुत नर्वस भी थी और इंज्वाय भी कर रही थी सीरियसली इस नहीं से दुबटे को लाके मैंने यहां पर पिन लगाई एंड मैंने का यहां पर मैं बोल नहीं रही थी सो मैंने का वोईज ओवर कर दूं ताके आपको थोड़ा अजीब ना लगे और आप इस वीडियो को अच्छे से समझ सकें तो यहां पर हम एक पिन लगा देंगे एंड मैंने वह एक नोक सा जो हिजाब होता है वैसे बनानी की कोशिश की थी लाइक सामने से यहां पर जो नोक होती है वह बन जाए यहां पर भी हम पिन लगा देते हैं आइधिंग यह स्टप कोशिश को पूरी करेंगे कि वैसा ही हिजाब हो सो लेट सी यहां पर मैंने पिन लगा दी है ताकि हिजाब जो हमारी एक नोक जो हो निकल आए और मैं खुद बहुत एक्साइटीड हूँ है इस हिजाब को देखने के लिए जल्दी जल्दी से करते हैं और यहां पर आपने जैसे मैं करूंगी आपको दिखाऊंगी और देन मैं इसको हटा मन्दा हटा के नहीं उठा कर इसको इस तरह से उपर कर दूँ है तो यह एक न्यू स्टाइल का हिजाब भी आप कह सकते हैं बिकोज मेरे चैनल पे ऐसा हिजाब स्टाइल जो है वो पहले मैंने अभी तक चाहिए क्योंके मेरे पॉलवर्स ने मुझे से रिक्वेस्ट किया है तो यह बहुत बड़ी बात है तो होपस हो कि मैं आपकी रिक्वेस्ट को पुरा कर पाई हूं तो चलिए अभी मैं इस पट्टी को उतारती हूं देन देखने कि हमारा हिजाब कैसा हुआ हुआ है ठीक ह तो यह से खौनने में थोड़ी प्रोब्लम हो रही है इस तरह ही आगे कर लेती हूं देन मैं बैग कैमरा जाके इसको उतारती हूं और आपको दिखाती हूं ठीक है तो यह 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 पहले मैं उतारती हूं देन आप से बात करती हूं और देखते हैं अपना हिजाब आप कहते हैं तरी हिजाब आई मैं बहुत ही अपा कर कुक्त ही। में प्रोपर्ली हिजाब नहीं करती लें मुझे पैश्पा संद्धक्ता itself तो मुझे हिजाब के बहुत अच्छा लगता है मुझे वेवरार करना अच अच्छा लगता है तो मुझे एक पोलवर्ड ने रिक्वेस्ट की थी कि आप ब्लाइंड फॉल्डिड हिजाब टिटॉरियल हिजाब चैलिंज करके दिखाएं आप हिजाब करती हैं बहुत अच्छे हिजाब करती हैं तो ये चैलिंज भी करें तो फिर मैंने सोचा कि वाकि में क्यों ना मुझे भी वदा चले मैं अपने लिए भी खुद करूँ और आप लोगों के लिए भी कि मुझे भी वदा चले कि मैं अगर आइस बंद करके ब्लाइंड होके हिजाब करूँगी तो कैसा करूँगी तो या अलहम्दल्ला आपके सामने है